कॉन चीज बॉल्स एक परफेक्ट पार्टी स्टाटर स्नेक है? ये बाहर से क्रिस्पी और अंदर से बहुत चीजी होते हैं. तो चलिए टेस्टी कॉन चीज बॉल्स बनाना शुरू करते हैं. कॉन चीज बॉल्स के लिए बताई के समगरी 6 से 7 लोगों के लिए काफी है? सबसे पहले एक मिक्सिंग बॉल्स में दो उबले हुए आलू डाल कर अच्छे से मैश कर लें. इसमें कदुकस की हुई एक कप मॉजरिला चीज. और एक चमश लहसु नद्र की पेस्ट डाल कर मिला दें. अब इसमें बारी काटी हुई आधा कप गाजर, आधा कप फल्या, एक कप उबले हुए स्वीट कॉन्स, एक चमश या स्वादुनुसार नमक, एक चमश पीसी हुई काली मिर्च, एक चमश किचन किंग मसाला, एक चमश बारी काटा हुआ धनिया, और दो चमश कॉन्फोर डाल कर अच्छे से मिला दें. अगर आप चाहें तो इसमें अपने बसंद की सबजियां भी डाल सकते हैं. इस मिक्शर को हम हाथों से मिक्स करेंगे, और कॉन को जितना हो सके अच्छे से मैश कर लें. अब इस तैयार किया हुए मिक्शर के हम बॉल्स बनाएंगे, जिसके लिए हाथों पर थोड़ा रिफाइन डॉयल लगाएं. और इस तरह से थोड़ो थोड़ा मिक्शर दोनों हाथों में लेकर इसके गोल्ड बॉल्स बना लें. इसी तरह हमने सारे मिक्शर दोनों हैं. अब हम दो अलग अलग बॉल्स में आधा अधा कप मैदा डालेंगे. एक बॉल्स में हम मैदा सूखा ही रहने देंगे और दूसरे में इस तरह से थोड़ा थोड़ा पानी मिला कर इसकी पेस्ट बना लेंगे. अब तेयार के हुए बॉल्स को पहले सूखे मैदे में डालें. फिर मैदे के पेस्ट में डिप करें. और लास्ट में इसकी ब्रेट करम से कोटिंग कर लें. इसी तरह से हम बाकी की बॉल्स की भी कोटिंग कर लेंगे. क्लिए कामी बॉपी के तरह समें की बॉल्स की बॉल्स कि याली में इसकी बॉल्स को जचाए? तरह से सी दो में इसकी बॉल्स की अप्रीघक। कौन चीज बॉल्स फ्राइ करने के लिए तयार है इन्हें फ्राइ करने के लिए एक गरम कढ़ाई में रिफाइन डॉल डाले जब तेल अच्छे से गरम हो जाए तब तयार किये हुए कौन चीज बॉल्स डाल कर इन्हें डीप फ्राइ कर ले ये तुरत ही तैयार हो जाएंगे जब इनका रंग गोल्जन बाउंसर नजराने लगे तब इने गलम तेल से निकाल ले इसी तरह हम पाकी के बॉल्ज भी गरम तेल में डाल कर फ्राई कर लेंगे ये कौन चीज बॉल्ज बहुत ही टेस्टे बने है ये बाहर से बहुत क्रिस्पी है और अंदर से बहुत सौफ्ट और चीजी है ये कौन चीज बॉल्ज किसी पाटी या गेट टुगेदर में सर्फ करने के लिए बहुत बढ़िया स्नैक है आप इस रेसेपी को ज़रूर ट्राई करें चीज से बने हुए स्नैक्स मेरे फेवरिट है अगर आपको भी चीज से बने हुए स्नैक्स पसंद है तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें ताकि मैं ऐसी ही और रेसेपीज आपके लिए लाती रहूं मेरी वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्यवाद